नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंजिन हेल्थ टिप्स फर यू में ठंड के मौसम में tild के बने पकवान अधिकतर लोगों के घरों में बनाये जाते हैं या बाजार से खरीद कर लाये जाते हैं जैसे तिल की गज़क या पट्टी आदी दरसल सरदियों के मौसम में तिल को किसी भी रूप में खाने से सेहत को फाइदा होता है वहीं तवचा पर भी इसका अच्छा प्रभाव होता है चलिए जानते हैं ठंड के मौसम में तिल का सेवन करने के बहतरीन फायदे तिल में monosaturated fatty acid होता है जो शरीर से cholesterol को कम करता है तिल खाना दिल से जुड़ी बिमारियों के लिए भी फायदेमंध होता है तिल में sesame नाम का antioxidant पाया जाता है जो cancer कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है तिल में कुछ ऐसे तत्व और vitamins पाया जाते हैं जो तनाव और depression को भी कम करने में मदद करते हैं तिल में calcium, iron, magnesium, zinc और selenium जैसे तत्व होते हैं जो रिदे की मास पेशियों को सक्रियर रूप से काम करने में मदद करते हैं तिल में dietary protein और amino acid होता है जो बच्चों की हड़ियों के विकास में सहायक होता है तिल का तेल त्वचा के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है इसकी मदद से त्वचा को ज़रूरी potion मिलता है और इसमें नमी भी बरकरार रहती है दोस्तों अगर आपके जोडों में या मास पेशियों में कहीं दर्ध हो तो आप तिल के तेल का इस्तमाल कर सकते हैं तेल के तेल की तासीर गर्म होती है, जिसकी मालिष से आपकी मास पेश्यां खुल सकती है, या आपके जोडों में जो दर्ध है वो भी छूमंतर हो सकता है. तो दोस्तों इन सर्दियों में तेल का इस्तमाल करना ना भूलें. अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें